गुड आफटरनून बच्चो आज मैं आपको फिफ्ट कलास में ग्रैमर में जंडर समझाऊंगी दियर और फूर जंडर्स जंडर्स फूर काइंड्स के होती हैं फर्स्ट जैसे की मैस्कुलीन, फैमिनन, न्यूटर, कॉमन फर्स्ट हम पढ़ते हैं मैस्कुलीन जंडर्स, मैस्कुलीन जंडर्स वो जंडर्स होती हैं जिसमें मेल्स के बारे में बताया चाता है जैसे यहाँ पर बताया है मैन, हॉरस, कॉक, लाइन, एसेटरा feminine genders वो genders होते हैं जिसमें हम मतलब females के बारे में बताते हैं जैसे hen है, woman है, girl है, etc. third point इसमें है common gender, common genders में वो genders आते हैं इसमें males भी आते हैं और females भी आते हैं जैसे baby है, friend है, child है, cousin है, etc. neuter gender, वो genders होते हैं जिसमें हम चीज़ों का बताया जाता है यानि वो चीज़ें जिनमें life नहीं होती है इसमें जैसे fan है, tv है, pen है, mountains है, rivers है, etc. आज का topic यहीं खतम होता है, अगला इकल पढ़ाएंगे, thank you